प्रयुक्त आधारभूत गणित, मतलब Physics में जो हम लोग यूज करेंगे मैथ्स, उसके बारे में इसमें पढ़ाया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे भौतिकी के लिए गणित आवश्यक रूप से सहायक उपकरण है। मतलब गणित क्या है इसका डेफिनेशन इसमें बताया गया है, परिभाषा, कि mathematics is a tool used in physics. ठीक है, अब ऐसे भी मैथमेटिक्स को आप डिफाइन कर सकते हैं कि mathematics is a language of nature in which we can express things in easy and effective way. ठीक है, आसान तरीके से, प्रभावशाली ढंग से हम चीज़ों को गणित में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कि न्यूटन का नियम है कि ब्रह्मांड में हर एक वस्तु एक दूसरे को एक बल के साथ आकर्षित करती है और वह बल दोनों के मास के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, समानुपाती होता है, और उनके बीच के दूरी के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। कितना लंबा बोलना पड़ रहा है। और इसी को मैथमेटिक्स में रिप्रेजेंट करना चाहेंगे तो बस ऐसे आप लिख दीजिए, F is directly proportional to M one M two and inversely proportional to distance between them, मतलब आर स्क्वायर। तो इसे देखने से भी वो सारा बात पता चला चल जा रहा है कि फोर्स किन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहा है। दूसरे लैंग्वेज में इसी को मैं जब बोल रहा हूँ, इंग्लिश में बोल रहा हूँ, तो बोलना पड़ रहा है मुझे कि every object in this universe attracts other object with a force which is directly proportional to product of their masses and inversely proportional to square of distance between them. कितना लंबा बोलना पड़ा, जबकि सिर्फ इतना लिख देने से वो जितना मैं बोला वो सब क्लियर हो जा रहा है। तो मैथमेटिक्स में आप क्या कर सकते हैं, मैथमेटिक्स एक लैंग्वेज है, क्योंकि लैंग्वेज होता क्या है, लैंग्वेज होता है आप जो सोच रहे हैं, जो आप मन में अपने बात को एक्सप्रेस कर सकें, या जो लॉ है न्यूटन ने जो एक्सपीरियंस किया, ऑब्जर्वेशन जो किया, उसको रिप्रेजेंट कर सके, दूसरे को समझा सके, तो वो अलग-अलग लैंग्वेज में समझा सकता है। तो उसी में से एक ये मैथमेटिक्स लैंग्वेज है, और इस लैंग्वेज में समझाना सबसे आसान और इफेक्टिव होता है। क्लियर हो गया? Mathematics is a language in which we can express laws of nature and various thing in easy and effective way. अब उसमें सबसे पहले आता है ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना है हम लोग को, उसमें एंगल के बारे में पढ़ना है। ट्रिग्नोमेट्री पहले क्या है, ट्रिग्नोमेट्री ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स जिसमें हम लोग साइड्स और एंगल में रिलेशनशिप पढ़ते हैं ट्रायंगल का। तो आप डेफिनेशन भी लिख सकते हैं इसका कि मैथमेटिक्स में ट्रिग्नोमेट्री क्या है, तो trigonometry is a branch of mathematics in which we study about relationship between side and angle of a triangle. Clear? अब ये एंगल क्या होता है, देखिए, ये रेफरेंस लाइन यहाँ पे लिया हुआ है, ओ एक्स एक रेफरेंस लाइन है। अब ये लाइन को रोटेट करना है, ट्रांसलेशनल मोशन नहीं करना है, सीधा लाइन में नहीं चलना है ऐसे। अगर ये सीधा चलता है ऐसे ऐसे, ये लाइन यहाँ से यहाँ चला जाता, तो ये क्या करता है, डिस्प्लेसमेंट करता। इनिशियल से फाइनल जितना गया उसको क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट। लेकिन अगर इसका एक एंड फिक्स कर दें और दूसरे एंड को हम रोटेट कराएँ ऐसे से ऐसे, तो इस बार इसका डिस्प्लेसमेंट नहीं होकर ये जो भी मूव कर रहा है, जितना भी अमाउंट से ये रोटेट किया है उसको एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, और उसी को मैथ्स में एंगल बोलते हैं। तो एक रेखा जिसका नाम इन्होंने ओपी दिया हुआ है, ओपी अपने प्रारंभिक स्थिति ओ एक्स, ये एक्स यहाँ पे है, ओ एक्स प्रारंभिक स्थिति है इसका, इनिशियल पोजीशन से वामावर्त दिशा में, वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी के अपोजिट सेंस में घूर्णन करना प्रारंभ करती है। तो रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति से जितना घूर्णन करती है उसे कोण कहते हैं। जितना यहाँ से ये रोटेट हुआ उसके मेजरमेंट, उस अमाउंट को ही कोण कहते हैं। ठीक है, यहाँ थीटा से रिप्रेजेंट किया गया है उसको। अभी साइन कन्वेंशन ये है कि अगर आप एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलें, वामावर्त दिशा में चलें, तो उसको धनात्मक एंगल लेना है आपको, और दक्षिणावर्त दिशा में चलें मतलब क्लॉकवाइज चलें तो ऋणात्मक यानी निगेटिव लेना है इसको। एंगल का बहुत सारा यूनिट होता है जिसमें से ऐसा यूनिट रेडियन को बोलना है, ठीक है। एसआई सिस्टम में एंगल का रेडियन रखा गया है। अभी पाई बाई टू रेडियन, एक 90 डिग्री जिसको आप समझते हैं कि एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, वर्टिकल है, और ये अगर कोई लाइन ऐसे है रॉड और उसको आप वर्टिकल कर दिए तो कितना रोटेट किया उसको हम लोग 90 डिग्री बोलते हैं, और उसी को रेडियन में पाई बाई टू रेडियन लिखा जाता है दूसरे में। जैसे 100 सेंटीमीटर को एक मीटर बोलते हैं, है कि नहीं कन्वर्ट करने का फैक्टर, वैसे ही 90 डिग्री को पाई बाई टू रेडियन याद रखना है। एक समकोण मतलब एक 90 डिग्री बराबर पाई बाई टू रेडियन। अब रेडियन के अलावा और भी यूनिट होता है जिसको आर्क मिनट बोलते हैं। ये खाली मिनट यहाँ लिखा हुआ है लेकिन आर्क मिनट लिखते हैं उसको। ये क्या चीज़ है, देखिए, अगर आप ये 90 डिग्री एंगल है, एक यहाँ से यहाँ हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल चला गया रोटेट करके ये लाइन, तो 90 डिग्री गया या पाई बाई टू गया। अभी इसी 90 डिग्री में से 90, इसको एक डिग्री, दो डिग्री, 90 पार्ट में बांट दीजिए, ऐसे से बांट दिए, तो जो एक पार्ट इसका आ रहा है वो कितना डिग्री आ रहा है, वन डिग्री आ रहा है ना, ऐसे 90 पार्ट में बांट दिए उसको, तो एक भाग ये नब्बे, ये एक डिग्री आया, यहाँ से यहाँ तक एक डिग्री हुआ। अभी इसको 60 टुकड़े में और बांट दीजिए इक्वल इक्वल, कितने में सर 60, एक दो तीन चार, ऐसे कर करके 60, तो एक टुकड़ा जो बचा ना उसको वन आर्क मिनट बोलते हैं। यानी एक डिग्री को आप साठ पार्ट में बांट दीजिए तो वन बाई साठ डिग्री को ही एक मिनट बोलते हैं। यहाँ मिनट लिखा है और एक्चुअली में आर्क मिनट बोलते हैं, ठीक। खाली मिनट बोलेंगे तो समय जैसा लगने लगेगा ना कि टाइम है ये। वैसे ही फिर से जो एक मिनट ये आया ना, उसको साठ पार्ट में बांटिए इक्वल इक्वल एंगल में, तो उससे जो एक मिनट का वन बाई साठ पार्ट जो आएगा उसको वन आर्क सेकेंड बोलेंगे, राइट। उसको ऐसे लिखेंगे सिंबॉलिकली। समझ गए वन आर्क मिनट और वन arc second क्या है।